अस्सलाम वालेकुम मैं यूट्यूब फैमिली, उम्मीद करती हूँ तमाम व्यूअर्स खैरियत से होंगे। बराए मेहरबानी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियोस को लाइक कर दिया करें। अच्छा मैं सलाम लूँ तो सलाम का जवाब कमेंट में लिख दिया करें ताकि आपको भी नेकी मिल जाए और आपको भी अजर मिले। आज हम जिस टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं कि अगर कोई हक पर बात नहीं कर सकता, कोई भी इंसान है, तो आप यकीन करें कामयाब इंसान नहीं है। अगर आपको हक और सच और इंसाफ पर आपकी ज़बान, आप ज़बान को वहाँ चुप रखते हैं, आप चुप रहते हैं, आप बोल नहीं सकते, तो आप एक कमज़ोर इंसान हैं। आप ये डर, आप ये खौफ ख़त्म कर दें। आप ये नहीं सोचें कि मैं बोलूँगा तो मेरी जॉब जाएगी, मैं ये बात करूँगी तो मुझे जॉब से निकाल दिया जाएगा। अगर ऐसा भी होता है तो नो प्रॉब्लम, अल्लाह पर यकीन रखो, अल्लाह ने हम सबको पैदा किया है तो रिज़्क भी अल्लाह देगा। लेकिन मैं, मेरे बात करने का मकसद ये नहीं कि आप ऐसी हालात पैदा करो कि ऐसी मसाइल पैदा हो जाए, लेकिन सिर्फ हक सच पे बोलने से अगर कोई मसले मसाइल आते हैं तो इससे नहीं घबराओ। हक सच पे बात बहुत ज़रूरी है। अगर आप हक और सच पे नहीं ना बात करेंगे तो आप एक कमज़ोर इंसान हैं, कमज़ोर दिल। आपको हक और सच पे बात करनी चाहिए। जब आप हक और सच पे बोलना सीख जाएंगे ना तो आप कामयाब हो जाएंगे। क्योंकि जब इंसान सही और गलत का को समझ के भी बोल नहीं सकता, उसे परखता नहीं, उसे नज़रअंदाज कर देता है, तो आप एक कमज़ोर इंसान हैं। आपको इस तरह से नहीं, आपको बड़ा ज़िंदा दिल और बहुत ही ज़्यादा जिगरा और हौसला, हिम्मत और इंसाफ पर बात करना, हक पर बात करना बड़े जिगरे की ज़रूरत है। और वो डर ख़त्म करना चाहिए, किसी चीज़ का नहीं, डर सिर्फ खुदा की ज़ात का होना चाहिए। हक और सच पे बोलते हुए कभी भी नहीं घबराना चाहिए।
आप में वो जिगरा, आप में वो लफ्ज़, आप में वो अंदाज़, आप में वो बात करने का लहजा, आपका वो कॉन्फिडेंस, ये ना हो कि आप डरपोक हैं, आपकी वो आवाज़, आपकी वो कपकपाहट ना हो, आपका वो अंदाज़ लग रहा हो कि अल्लाह ने इतना जिगरा इसे दिया है और ये इस्तेमाल कर रहा है, इसे रब की ज़ात के सिवा किसी का डर नहीं। अगर आप ऐसा करते हैं तो यकीनन आप एक डरपोक इंसान नहीं हैं, फिर आप आप एक ज़िंदा दिल इंसान हो जो हर डर, उसे डर नहीं, कामयाब इंसान वो ही बन जाता है, वही होता है जिसे किसी किस्म का डर ना हो, जो हक पे बात करे, ना डर हो। डर सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात का इंसान के दिल में होना चाहिए। और हक पे बात करो, सच्ची बात करो, साथ दो, जान भी जाती है तो जाए, कभी गलत बात का साथ नहीं देना चाहिए और गलती को दबाना भी नहीं चाहिए। ठीक है, गलतियाँ इंसानों से होती हैं, लेकिन उसका साथ नहीं देना चाहिए और हक और सच का साथ देना चाहिए। हक और सच, जो हक और सच पे, जो हक और सच को फौरी अगर वो कहे कि मुझे ये फ़ैसला करना है कि मैं हक और सच का साथ दूंगा, तो यकीन करें आप आप दें, आप हक और सच का साथ दें। आपको डर किसी चीज़ का नहीं है, रब की ज़ात का डर होना चाहिए। अगर आप हक पे नहीं बोल सकते तो आप फिर कुछ भी नहीं कर सकते। हक का साथ देना चाहिए, चाहे वो कोई भी रिश्ता हो, ये नहीं देखना चाहिए। इस्लामी, देखिए अब इस्लामी माशरे में मसावात और इंसाफ के फ़रोग़ के लिए ज़रूरी है कि इंसान को हर चीज़ को साइड पे रख के ये ना देखा जाए कि उसके पास दौलत बड़ी है, उसके पास पैसा है, उसके पास जायदाद है, वो ये हो जाए, कुछ भी नहीं होता। हक और सच के लिए इंसान को हक की आवाज़ बनना ज़रूरी है, ज़रूरी होता है, चाहे वो अमीर हो या गरीब हो, उसे हक और सच का साथ देना चाहिए।